News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa. नमस्कार, VINDHYA TIMES में आपका स्वागत है। विंध्य की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। सबसे पहली खबर रीवा से, और इसमें दूसरे चरण के मतदान की जानकारी आपको दे दें। दूसरे चरण का मतदान होना है कल, जो कि रीवा, रायपुर कर्चुलियान और गंगेव विकासखंड में होगा। इन विकासखंडों के लिए मतदान दल रवाना हो चुका है। बताया जा रहा है कि कल सुबह सात बजे से रीवा ब्लॉक में मतदान की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। रीवा ब्लॉक की मतदान सामग्री शासकीय इंजीनियरिंग कॉलेज, गंगेव ब्लॉक की मतदान सामग्री शासकीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक विद्यालय और रायपुर कर्चुलियान ब्लॉक की मतदान सामग्री शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय से वितरित की गई है। सात बजे से दोपहर तीन बजे तक वोटिंग कराई जाएगी। लगातार इन सभी ब्लॉकों में जहां पर सामग्री वितरित की गई है, कलेक्टर और एसपी का जायजा जारी है। रायपुर कर्चुलियान, रीवा और गंगेव विकासखंड की दो सौ चौरासी ग्राम पंचायतों में मतदान होना है। यहां पर नौ सौ इकसठ पोलिंग बूथ बनाए गए हैं, जिनमें पाँच लाख उन्यासी हजार तीन सौ चौंसठ मतदाता वोट करेंगे। एक जुलाई यानी कल पंचायत चुनाव के दूसरे चरण का मतदान है और लगातार प्रत्याशी मैदान में है। दूसरे चरण का मतदान और उसके बाद तीसरे चरण का मतदान। रीवा प्रशासन ने तैयारी पूरी कर ली है और जो चूक या जो भी गलतियां पिछले मतदान पिछले पहले चरण में हुई थी मतदान में, वो तमाम चीज़ें दोबारा ना हो, इसके लिए लगातार उच्च अधिकारी मतदान केंद्रों में जाकर जो विकास खंड है, ब्लॉक है, जहां पर सामग्री रखी गई है, अधिकारियों को निर्देशित कर रहे हैं और लगातार कार्यवाही भी चल रही है जो निर्वाचन कार्य में लापरवाही कर रहा है। तो कल का दिन फिर से पूरा चुनावी माहौल, पंचायत चुनाव के दूसरे चरण का मतदान कल रीवा विकासखंड, रायपुर कर्चुलियान और गंगेव विकासखंड में होना है। बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का एक हफ्ते में दूसरा दौरा है जो कि कल ही होना है। कल Madhya Pradesh में पंचायत चुनाव का दूसरा चरण और ये जब तीन बजे के बाद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का सतना में रोड शो है। तीन बजे वो सतना पहुंचेंगे रोड शो के लिए। मुख्यमंत्री के सतना आगमन और रोड शो के दौरान शहर की ट्रैफिक व्यवस्था को डाइवर्ट रूट किया गया है। प्रशासन ने डाइवर्ट रूट पर रहेगी सतना की ट्रैफिक व्यवस्था। डीएसपी ट्रैफिक ने बताया कि सीएम का रोड शो सिमरिया चौराहा से शुरू होगा। इस दौरान शहर में यातायात व्यवस्था सुचारू रखने के लिए शहर को सात जोन में बांटकर डाइवर्ट रूट निर्धारित किए गए हैं। तो सतना प्रशासन कल सीएम शिवराज के रोड शो के लिए तैयारियां कर रहा है और लगभग तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। डाइवर्ट कर दिया गया है रूट, किसी भी तरह की परेशानी ना हो इसको भी ध्यान में रखा गया है प्रशासन द्वारा।
एक हफ्ते में दूसरा सतना दौरा है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का। निर्वा जो चुनाव चल रहे हैं उसके मद्देनजर काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। जीत के लिए तमाम बड़े नेता मैदान में उतर चुके हैं। निकाय चुनाव होने हैं जल्द और इसके लिए रोड शो, जनसभा आयोजित की जा रही है, चाहे वो कांग्रेस की बात हो चाहे बीजेपी की बात हो। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, इसके अलावा पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ का भी सतना दौरा रहा और अब वोटरों को साधने के लिए बड़े नेता और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, खुद पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ मैदान में उतर चुके हैं। तो कल एक हफ्ते में दूसरी बार सीएम शिवराज का सतना दौरा है, रोड शो करेंगे वो सतना में। बढ़ते हैं तीसरी खबर की ओर। सीधी जिले से है। सीधी का सिहावल जनपद पंचायत इन दिनों सुर्खियों में बना हुआ है क्योंकि तीसरे दिन भी मतगणना लगातार जारी है। साहू ग्राम पंचायत जनपद पंचायत सिहावल अंतर्गत आता है। यहाँ पर मतगणना का कार्य 28 जून को ही हो जाना था, लेकिन कार्य प्रणाली इस प्रकार धीमी है, इतनी सुस्त है कि तीसरे दिन भी, आज तीसरा दिन हो चुका है, लेकिन मतगणना की जो प्रक्रिया है वो पूरी नहीं हो पाई है। अभी भी दूसरे चरण का आखिरी राउंड चल रहा था आ, आ, कुछ समय पहले तक, और अभी स्थिति क्या है जब तक ये जानकारी मिली है हमें, तीसरे जो दूसरा चरण है आखिरी राउंड का वो चल रहा था। अभी क्या स्थिति है इसकी अपडेट आपको बताते रहेंगे। 28 जून को मतगणना हुई थी यहाँ पर। सिहावल जनपद पंचायतों में मतगणना का कार्य लगातार तीसरे दिन भी जारी है। कुसमी की मतगणना देर शाम 28 जून को ही खत्म हो गई थी, लेकिन सिहावल जनपद पंचायत की मतगणना आज दिनांक तक जारी है, जिसकी वजह से ग्रामीणों में काफी आक्रोश देखा जा रहा है, नाराजगी देखी जा रही है। सीधी का जिला प्रशासन अपने तमाम वादे कर रहा है कि कार्य तेजी से पूरा किया जा रहा है, लगातार अधिकारी कर्मचारी लगे हुए हैं, लेकिन तीसरे दिन भी मतगणना जारी रखना कई सवाल खड़े करता है। और एक सवाल ये कि क्या प्रशासन इतना सुस्त हो रहा है कि तीसरे दिन भी मतगणना पूरी नहीं हो पा रही है और इसके कारण ग्रामीणों में काफी आक्रोश देखा जा रहा है। लेकिन जिस तरीके से प्रशासन ये कह रहा है कि मतगणना पूरी कर ली जाएगी जल्द ही, देखना होगा कि ये कब तक में पूरा हो पाता है। चौथी और आखिरी खबर की बात करते हैं। निकाय चुनाव में आम आदमी पार्टी भी अपना जोर आजमा रही है। प्रदेश में जल्द ही आपके बड़े नेताओं की रैली देखी जाएगी। आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पंकज सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 4 जुलाई के बीच पार्टी के वरिष्ठ नेता प्रदेश में पार्टी के प्रत्याशियों के लिए रोड शो और सभा करेंगे। सिंगरौली से खबर है, सिंगरौली में आम आदमी पार्टी की महापौर प्रत्याशी रानी अग्रवाल के पक्ष में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल रोड शो करेंगे। सिंगरौली पहुंचेंगे अरविंद केजरीवाल। पार्टी के वरिष्ठ नेता मनीष सिसोदिया का भी ग्वालियर दौरा प्रस्तावित किया गया है। पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह दो दिवसीय दौरे पर 3 जुलाई को इंदौर आएंगे। इसके अलावा आप के बड़े नेताओं का दौरा सुनिश्चित किया गया है। सिंगरौली में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का दौरा सुनिश्चित किया गया है। यहां से महापौर प्रत्याशी रानी अग्रवाल के पक्ष में खुद दिल्ली के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सिंगरौली आएंगे और यहां पर जनता को लुभाने के लिए, जनता को अपने पक्ष में करने के लिए रोड शो किया जाएगा। तो अब निकाय चुनाव का जो पूरा माहौल है वो गर्माता जा रहा है। प्रदेश की राजनीति में आम आदमी पार्टी की भी ज़बरदस्त एंट्री हो चुकी है और निकाय चुनाव के लिए भी आम आदमी पार्टी जोर आजमाइश कर रही है। देखना होगा कि इसका रिजल्ट क्या होता है और वो बेहद दिलचस्प होगा। सिंगरौली में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का दौरा सुनिश्चित किया गया है। रोड शो करेंगे महापौर प्रत्याशी रानी अग्रवाल के पक्ष में। आज की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Vindhya Times. बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.